उपार्जित गुण और अनुवांशिक गुणों को समझने के लिए चलिए एक मजेदार सी बात करते हैं। कल्पना कीजिए, हमने आप लोगों को गंजा कर दिया। तो जब आप बड़े हुए, आपकी शादी हुई, शादी के बाद आपने एक संतान को जन्म दिया, तब जैसे ही आपकी वो संतान बड़ी हुई, हमने उसे भी गंजा कर दिया। और इस चीज को हमने आपकी आने वाली कई पीढ़ियों पर दोहराया। तो अब ये बताइए, क्या आपकी आने वाली पीढ़ी के बच्चे भी हमेशा गंजे ही रहेंगे क्या? इस पे सोचिए। नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि बाल आना एक अनुवांशिक गुण है। तो वे सारे गुण जो हमारे जीन्स में उपस्थित होते हैं और पीढ़ियों दर पीढ़ी हमारे अंदर आते हैं, उन्हें हम अनुवांशिक गुण कहते हैं। इसे अपनी कॉपी में लिख लीजिए। इसी कारण चाहे हम आपकी कितनी भी पीढ़ियों को गंजा कर दें, उनके बच्चों के बाल तो हमेशा आएँगे ही। तो बाल आना हुआ एक अनुवांशिक गुण। अब बात करते हैं उपार्जित गुण की, जिसे हम अंग्रेजी में Acquired ट्रेट कहते हैं। इसको समझने के लिए मान लीजिए आपके मम्मी और पापा बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं, वो तो पक्का ही बनाते होंगे। तो क्या ये ज़रूरी है कि आप भी खाना बनाने में बहुत अच्छे होंगे? नहीं ना, यह ज़रूरी तो नहीं है, क्योंकि ये अच्छा खाना बनाने का टैलेंट आपके पापा मम्मी ने अपने पूरे जीवन भर मेहनत करके बनाया है। तो यह टैलेंट उनकी जीन्स में भी नहीं है। इसलिए ऐसे गुण जो अपने जीवन में मेहनत करके हासिल करते हैं, वह आपकी पीढ़ियों में नहीं पास हो सकते हैं। उन्हें उपार्जित गुण कहते हैं और अंग्रेजी में Acquired ट्रेट। इसकी परिभाषा को अपनी कॉपी में लिख लीजिए। अब जैसे मेंडल गुणों को पीढ़ियों में पास होते देखकर अनुवांशिकता का आइडिया लेकर आए, बिल्कुल उसी प्रकार चार्ल्स डार्विन नामक वैज्ञानिक ने प्रजातियों के विकास का आइडिया दिया। इनके विकास के इस आइडिया को हम अपने अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले आपके लिए एक प्रश्न है। इस प्रश्न का उत्तर अपनी कॉपी में लिख लीजिए। चलिए अब इसका हल देखते हैं। और इसका सही उत्तर है अनुवांशिक अपवाद। अनुवांशिक अपवाद वह कारण है जो किसी प्राणी की जनसंख्या कम करने के लिए जिम्मेदार है, जिससे विविधता में वृद्धि हो सकती है। धन्यवाद।